कालका शहर की सारंगपुर कॉलोनी में जनसंपर्क अभियान के तहत एक जनसभा का आयोजन किया गया। शिवालिक विकास मंच की ओर से कालका शहर की सारंगपुर कॉलोनी में एक जनसभा का आयोजन किया गया था। इस दौरान हरियाणा सरकार में चेयरमैन रहे विजय बंसल ने सारंगपुर कॉलोनी और अन्य कॉलोनी वासियों की समस्याओं को सुना और उनका समाधान करवाने का आश्वासन दिया। शिवालिक विकास मंच की ओर से यह एक वीं मीटिंग का आयोजन किया गया था, जिसके तहत इनमें कुछ जनसभाओं का आयोजन किया जा चुका है। इस दौरान पूर्व चेयरमैन विजय बंसल ने बुधवार को कहा कि वर्षों पहले बसी सारंगपुर कॉलोनी के लोग आज भी मूलभूत सुविधाओं को तरस रहे हैं, जिस कारण लोग समस्याओं से परेशान हैं। जनसभा में भारी संख्या में लोगों की भीड़ मौजूद थी। लोगों ने सारंगपुर कॉलोनी में सीवरेज का न होना, गलियों, चौराहों व कॉलोनियों में स्ट्रीट लाइटें न होने, कच्ची गलियों, पेयजल कनेक्शन के न लगने सहित राशन कार्ड के न बनने, आयुष्मान कार्ड की इस योजना में शामिल करने जैसी दर्जनों समस्याएं महिलाओं, युवाओं और लोगों ने रखी। शिवालिक विकास मंच के प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व चेयरमैन रहे विजय बंसल एडवोकेट ने कहा कि नगर परिषद कालका Pinjore के आने वाले चुनाव के मद्देनजर लोगों के बीच जाकर समस्याएं सुनी जा रही हैं। उन्होंने कहा कि लोगों की समस्याओं को प्रशासन और सरकार के समक्ष रख उनके हल करवाने का भी प्रयास किया जाएगा। सारंगपुर कॉलोनी के लोगों ने पूर्व चेयरमैन विजय बंसल को यहां पहुंचने पर गर्मजोशी के साथ स्वागत किया और सैकड़ों लोगों ने उन्हें समर्थन दिया। उनके साथ एनएसयूआई आरटीआई सेल के राष्ट्रीय कन्वीनर दीपांशु बंसल भी साथ थे। उन्होंने लोगों से कहा कि नगर परिषद कालका Pinjore को मॉडल परिषद बनाने का काम किया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि नगर परिषद अपने आप में स्वयंभू फंडों से चलने वाली स्वतंत्र मिनी सरकार होती है, जिसे जनता द्वारा चुना जाना है। उन्होंने कहा कि मौजूदा सरकार में लोग मूलभूत सुविधाओं से वंचित हैं और पूर्व चेयरमैन विजय बंसल ने हाईकोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक की नगर परिषद का एरिया नगर निगम से निकालने की लड़ाई लड़ी है।